है बिसकस का एक ऐसा पौधा बनाना सिखाऊंगा जिसे आपने बना लिया तो लोग देखते ही रहे जाएंगे और मैं इस वीडियो में छोटा सा अपडेट भी दूंगा इसलिए पूरा आखिर तक देखिएगा तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी जो मैं पौधा ब बनाओंगा उसमें 5-6 अलग-अलग कलड़के फ्लावर आएंगे फ्लावर अलग-अलग-अलग कलड़क होगा लेकिन प्लाण का लुक इसी टैप का होगा मैं जो बनाना चाहता हूं उसका मैं पिक्चर नहीं देखला सकता हूं क्योंकि अभी तक मैंने उस प्लाण को आने का सोचा लेकिन मैंने सोचा क्यों ना मैं इस एक ही प्लांट पर लुक तो ऐसा ही हो लेकिन इसमें जो एक ही कलड़के फ्लावर आ रहे हैं वो एक कलड़के ना के दो-तीन कलड़के फ्लावर आएंगे तो काफी खुबसूरत दिखेगा जैसा अगर आब भी इस चीज में डल्चस भी रखते हैं तो इसे आखिर तक देखिएगा बीच में किस कहीं पर इसकी मत कीजिएगा ऐसे प्लांट को बनाने के लिए सबसे पहले आप हैबिसकस की कटिंग को ग्रो कीजिए और जब वो कटिंग में से ब्रांच दिकल जा तो सिप दो ब्रांच को उपर ग की हो जाए तब उसकी टिप यानि सिरे को काट कर हटा दिजे जब ऐसा करेंगे वो तो उन में से बहुत सारी साइड ब्रांच जिए लिकलेगी लेकिन हमें इस टैप के नहीं बनाना है तो हम इसकी ब्रांच को अब काट देंगे तो पहले मैं इनकी ब्रांच जिए को काट इन पर ग्रांग करनी है तो पहले मैं ब्रांच जिए को काट देता हूँ और कुछ पर ग्रांच कर देता हूँ और इसके बाद बताता हूँ की ग्रांटी कैसे की जाती है आपको मैं पूरा प्रैक्टिकल करके देख लाओंगा सबसे पहले ग्राफ्टिंग के लिए एक neat and clean चाकू या फिर blade चाहिए और plastic की लचीली पन्नी चाहिए और ढखने के लिए एक plastic चाहिए चाकू को रबिन अलकॉल या hydrogen peroxide या फिर डेटाउल से साथ कर ले तो अब आती है बात ग्राफ्टिंग की तो ग्राफ्टिंग के लिए ह लेकिन जो इसका main branch है उसे बरने नहीं देना है सिफ ग्राफ्टिंग की गई branch को ही बरने देना है अब इस पर ग्राफ्टिंग करना है तो ग्राफ्टिंग करने में इस बात को दियान देना है कि हम जिस ब्राफ्टिंग कर रहे हैं और जिस ब्राफ्टिंग को ग्राफ्टि को भी ग्राफ्टिंग कहते हैं ग्राफ्टिंग करने के लिए ऐसी ब्रांच लेना है जो बिल्कुल हरी ना हो यानि कि बिल्कुल नई ब्रांच ना हो अगर आप फरवरी मार्च में ग्राफ्टिंग कर रहे हैं तब इसकी ब्रांच पर आपको छोटे छोटे ब्रांच विकले वे दिखेंगे तो उन ब्रांच को काट कर हटा देना है उन्हें तोड़ना नहीं है और पत्तों को भी तोड़ना नहीं है बलके उसे किस चीज से काट देना है हातों से तोड़ना नहीं है अब ब्रांच पर इस टैप से करना है और इस बाता ख्याल रखना है को वो सीधी सपा होनी चाहिए, उबर खाबर कटाई नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल प्लेन होनी चाहिए अब ब्रांच पर बीचों बीच एक चीरा लगाना है और उसमें ब्रांच को दाखिल करकर बांदेना है और बांदना बिल्कुल टाइट है कि वो हिले डूले नहीं अपनी जगापर फिक्स हो जाए और बैंदना लगाए झाल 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 ग्राफ्टिंग को इस टैप से प्लास्टिक की पन्नी से ढग देना है और इसे ऐसी जगे पर रखना है जहां पर सिप मौनिंग और इविनिंग की सनलाइट आती हो और हुमिडिटी भी हो इसलिए बहतर है कि आप इसे किसी बरे पौधों के नीचे रख दे या आसपास इसी हैट के कुछ पौध हो लेकिन उन पौधों की ब्रांचे इस ग्राफ्टिंग की गई एरिया पर नहीं क्रॉस करनी चाहिए अगर क्रॉस करेगी तो हवा चलने की व्यासे वह हिल सकती है और ग्राफ्टिंग एरिया जब हिल जायेगा तो ग्राफ्टिंग फेल हो जाएगी तो यह रहा उस पौदे का अपडेट जैसा कि आप देख पार होंगे बहुत सारी ग्राफ्टिंग सकसेज हो चुकी है लेकिन अभी मई का महीना चल रहा है और इस महीने में इसे समाला बेहद मुस्किल है इसकी ग्रोध काफी धीमी है और इसकी ग्रोध धीमी इसलिए है कि मैंने इस पौदे को ऐसी जगे पर रखा है जहां पर सिर्प एक दो घं की सनलाइट आती है अगर मैं इसे फौदे की सनलाइट में रख दूँगा तब इस सुरत में इसा ग्राफ्टिंग हिस्सा सूख सकता है और जब मैं इसे कम सनलाइट दूँगा तब इस सुरत में इस पौदे की ग्रोध कम होगी खैर कोई बात नहीं इसकी ग्रोध कम हो पक्का हो जाएगा, और मैजीन का महीना खतम हो जाएगा, तम मैझ से फूल डे की सनलाइट में रख दूँगा, और इसकी ग्रोध हो जाएगी, इस साल मैझ प्लान्ट में फिलावर को आने नहीं दूआँ गा, जो भी फिलावर आएगे, उसे काट कर हटा दूँगा और ये करना पौधों की ग्रोध के लिए और उसके सेप के लिए बहुत जरूरी है जब मैं फूलों को खिलने नहीं दूँगा तब इस प्लांट की ग्रोध होगी और जब मैं ब्रांचेज को काटूँगा तब ये पौधा बुसी बनेगा और हर ग्राफ्टिंगी जिससे हिस्टे से बहुत सारी ब्रांचेज लिए जिस वाए से इस पौधे का लुग बहुत खुबसूरत बन जाएगा लेकिन एक बात तो ख्याल लखना है इसका जो में पौधा है उसकी ब्रांचेज को बनने नहीं देना है नहीं तो इसका ग्राफ्टिंग जो ब्रांच है उसकी ग्रोथ नहीं होगी सरिफ ग्राफ्टिंग ब्रांच को ही बनने देना है और इसका जो में पौधे की जो भी ब्रांचेज लिख लिख लेगी उसे काट कर हटा देना है तभी ये पौधा अपने लुक में आ पाएगा अगर आप भी ऐसा पौधा बनाना चाहते हैं तब आप इस सुरत में इसकी ग्राफ्टिंग या तो फरवरी के महीने में कीजिए या तो मार्च के महीने में कीजिए लेकिन सबसे बेस्ट रिजल्ट फरवरी के महीने में मिलते हैं मैंने भी फरवरी और मार्च में ग्राफ्टिंग इसकी कीए थी लेकिन जो ग्राफ्टिंग फरवरी में किया गया था उसमें काफी बहतर रिजल्ट मिले और जो Mars में किया गया उसमें थोरे कम और जो April में है उसमें बहुत कम Result मिले है अगर आपने फरवरी के महिने में इसकी cheating नहीं किया है तब आपको दूसरा सिजन मिलता है बरसात का महिना इस पौधर को आप बरसात के महिने में भी बना सकते हैं या तो आप फरवरी में बनाईए, या तो फिर परसाथ के महीने में, मैजून के महीने में ट्राइ मत कीजेगा, आपको रिजल्ट काफी बेकार मिलेंगे, मैजून के महीने में ग्राफ्टिंग के चांसेज बहुत कम रहते हैं, हर दस ग्राफ्टिंग में से एक ग्राफ्टि है और उसकी भी chances कम रहते हैं सबसे बेश्ट है फरवरी का महीना और उसके बाद मार्ज का महीना या फिर बारिश का महीना अगर आप ऐसा बहुता बनाया चाते हैं सबसे पहले याद रखिएगा ग्राफ्टिंग आपको फरवरी या मार्च के महीने में करना है या फिर बरसाथ के महीने में करना है और ग्राफ्टिंग सक्सेज हो जाने के बाद इसकी जो मेन प्लांट है उसमें से कोई ब्रांच इसको लिकलने नहीं देना है सिर्फ ग्राफ्टिंग वाली ब्रांच को ही बरने देना है और कोशिश किजिए एक कुछ महीने तक पौधे में से फ्लावर हासिल नहीं किया जाए जो भी फ्लावर बट्स लगे नहीं काट कहटा दिया जाए और उसकी ब्रांचेश को काटा जाए जिससे मल्टिपल ब्रांचेश लिख लेगी और जिसे मल्टिपल ब्रांचेश लिख लेगी तब यह पौधा अपने असल रूप में आ पाएगा उमीद है सारी जानकारी मिल गई होगी